हेलो गैस अगर आप लोग जो मोबाइल स्क्रीन में ऐसा इमेज देख रहे हो ऐसा इमेज आप लोग को बनाना है तो वीडियो को पूरा एंट तक देखिए गैस बिलकुल मैं फ्री में आप लोग को बतला दूँगा गैस सिंपली से आप लोग को बस एक ही बात कहना चाहूंगा वीडियो को लाइक और सस्क्राइब कर दीजे बस चलिए शुरू करते हैं गैस आप लोग सिंपली से प्लेइ स्टोर में आ जाएगा प्लेइ स्टीर में आने के बाद सिंपली से आप लोगो सर्च करना है गाईस Bing Bing सर्च करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा गाईस ये F का आप लोग सिंपली से इसे डाउनलोड कर लिजिएगा अपना फोन में मैं डाउनलोड कर चुका हूँ फिर मैं open को दाब देता हूं गैस फिर कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा गैस यह एफ का फर्स्ट में तो यहाँ पास जो last में एफ लिखा हुआ दिख रहा है ना गैस simply से इसे आप लोग दाब दीजिए दाबने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा गैस आप पास यह वाला मैं लिक के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा गैस हर चीज का मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जो आप लोग वीडियो का इमेज में आप लोग जैसा जैसा देखेना सबका मैं description में लिग के दे दूँगा गईश फिर simply से आप लोग create को ऐसा दाब दीजिए गईश ऐसा दाबने के बाद कुछ ऐसा loading लेगा गईश ऐसा loading लेने के बाद कुछ ऐसा बन के आ जाए गाए मेज़ गईश लग रहा है ना गईश वाओ फिर ऐसा image बन के आ जाएगा गाईश सिंपली से फिर आप लोग को दूसरे भी बनाना है ना गाईश पर पोजला आप लोग ऐसा image भी बना सकते हो गाईश यह देख सकते हो गाईश ऐसा रोजला भी बना सकते हो मैं यह सब का description में लिख के दे दूँगा आप लोग सिंपली से कोपी कर लिजेगा गैश ते हस था रोजवाल मैं बना जिक यह दे दे दूँगा description में आप लोग एशा कर लिजेगा अर वार को को सब्का में description में है कोई फिर ऐसे डोल लावी गैस अगर आप लोग को नाम चेंज करना है गैस अपना नाम लिख सकते हो सिंपली से मैं यहां कार्ड देता हूं गैस और यहां पास अपना नाम लिख देता हूं असमंत एस असमंत लिख देता हूं गैस फिर से मैं क्रियेट को दाब देता हूं यहां लड़की का नाम यहां लड़का का नाम गाई देख सकते हूं सिंपली से मैं क्रियेट को दाब देता हूं गैज फिर कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाए है देख सकते हूं फिर ऐसा बन के कुछ आ जाएगा गैस मैं इसका डिस्क्रिप्शन में सब फ्रॉंट लिक के दे दूँगा गैस और कुछ भी दिक्कत आएगा ना गैस सिंपली से आप लोग मुझे कॉमेंट कर दीजेगा और गैस मैं ऐसा वीडियो लाते रहता हूँ मिलते हैंगा इस नेक्स वीडियो में